जिलाधिकारी की अध्यक्षता में कलेक्ट्रेट सभागार में जिला उद्योग बंधु की मासिक बैठक संपन्न हुई। वहीं जनपद रामपुर में बैठक के दौरान औद्योगिक आस्थान रोशनबाग में पुलिस गश्त बढ़ाने, औद्योगिक आस्थान अजीतपुर में सड़क और नालियों का निर्माण तथा स्वाति मेंथल के आसपास से अतिक्रमण को हटाने सहित विभिन्न मुद्दों पर बातचीत की गई। उद्यमी उमेश सिंघल द्वारा पूर्व में आयोजित बैठक में औद्योगिक आस्थान रोशनबाग क्षेत्र में असामाजिक तत्वों पर निगरानी के लिए पुलिस गश्त की बात कही गई, जिस पर जिलाधिकारी ने क्षेत्र अधिकारी शहर को निर्देशित किया कि वे औद्योगिक आस्थान रोशनबाग में पुलिस गश्त बढ़ाना सुनिश्चित कराएँ। औद्योगिक आस्थान अजीतपुर में सड़क और नाली के निर्माण के संबंध में जिलाधिकारी द्वारा जिला पंचायत को ये कार्य कराने के लिए निर्देशित किया गया था, जिस पर अपर मुख्य अधिकारी जिला पंचायत ने बताया कि आज टेंडर प्रक्रिया की जा रही है। औद्योगिक इकाइयों मेथा एंड इलाइट प्रोडक्ट रामपुर एवं स्वाति मेंथल के पास अतिक्रमण के संबंध में पूर्व में आयोजित बैठक में उप जिलाधिकारी सदर और पुलिस क्षेत्र अधिकारी सदर को निर्देशित किया गया था, जिस पर तहसीलदार सदर ने बताया कि मेंथा एंड एलाइट प्रोडक्ट के पास का अतिक्रमण हटा दिया गया और स्वाति मेंथल के आसपास के अतिक्रमण को यथाशीघ्र हटाने का आश्वासन दिया है। करोड़ों रुपए की लागत से तैयार बापू मॉल की दुकानों का किराया व आवंटन राशि अब कम की जाएगी। इसके लिए अब पालिका की ओर से शासन को पत्र लिखकर किराया कम करने की सिफारिश की जाएगी। वहीं जनपद रामपुर में सपा शासन में करीब 12 करोड़ रुपए की लागत से शॉपिंग मॉल तैयार किया गया था। तोपखाना रोड पर बनाए गए मॉल का उद्घाटन तो सपा सरकार में ही तत्कालीन मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने ही कर दिया था, मगर तीन साल बाद भी बापू मॉल में बनी दुकानें आवंटित नहीं हो सकी। बापू मॉल में कुल 316 दुकानों का निर्माण कराया गया था। इनमें एक सौ पैंसठ दुकानें ग्राउंड फ्लोर पर बनाई गई थी। इनमें से अभी तक सिर्फ चौरानवे दुकानों की ही आवंटन हो सका है। शेष दुकानें अभी भी खाली पड़ी हैं। प्रशासन और पालिका की तमाम कोशिशों के बाद भी बापू मॉल की दुकानें चालू नहीं हो पाई, जिससे राजस्व को घाटा हो रहा है। बापू मॉल की दुकानों का आवंटन न होने के पीछे सबसे बड़ी वजह सियासी पचड़ेबाजी है। वहीं दूसरी ओर इन दुकानों का बड़ा किराया, एक एक दुकान की कीमत लाखों से ऊपर है। दुकानों की नीलामी के लिए कई दफा टेंडर भी निकाले जा चुके हैं, मगर ज्यादा किराया होने की वजह से दुकानों का आवंटन नहीं हो पा रहा है। अब इसको लेकर प्रशासन ने पालिका से दुकानों का किराया कम करने के लिए शासन को पत्र लिखने को कहा है, ताकि दुकानों का आवंटन हो सके। पालिका के अधिशासी अधिकारी डॉक्टर इंदुशेखर मिश्रा के अनुसार अब इन दुकानों का किराया कम करने के लिए शासन को पत्र लिखा जाएगा। शासन से अनुमति मिलने के बाद दुकानों का किराया कम हो सकेगा। नए साल के आगमन को लेकर पुलिस सक्रिय हो गई है। संदिग्धों की तलाश शुरू कर दी गई है। वहीं जनपद रामपुर में महत्वपूर्ण ठिकानों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। पुलिस ने सार्वजनिक स्थानों और वाहनों की चेकिंग को अभियान शुरू कर दिया है। नए साल के आगमन से एक दिन पहले ही पुलिस ने अपनी सक्रियता बढ़ा दी है। संदिग्धों की तलाश की जा रही है। सुबह से ही पुलिस एक्टिव हो गई है। शहर और जिले भर के।
महत्वपूर्ण स्थानों की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। पुलिस ने सुबह से ही संदिग्धों की तलाश शुरू कर दी है। नए साल पर ही 2007 में सीआरपीएफ ग्रुप सेंटर पर आतंकी हमला हुआ था, जिसमें सात जवान शहीद हो गए थे और एक रिक्शा चालक भी मारा गया था। तब से हर साल नए साल पर सुरक्षा पर खास जोर दिया जाता है, इसलिए सुबह से ही पुलिस सक्रिय हो गई। शहर और जिले भर में वाहनों की चेकिंग की जा रही है, संदिग्ध लोगों की तलाश की जा रही है, होटलों को भी खंगाला जा रहा है ताकि कोई संदिग्ध न छुपा हो। ये सिलसिला देर रात तक जारी रहेगा। पुलिस विभाग से सेवानिवृत्त होने वाले पुलिसकर्मियों का पुलिस लाइन में स्थित सभागार कक्ष में विदाई समारोह का आयोजन किया गया। वहीं जनपद रामपुर में पुलिस विभाग से चार पुलिसकर्मी अपनी अर्धवर्षिता आयु पूर्ण कर सेवानिवृत्त हुए हैं। उक्त पुलिसकर्मियों द्वारा उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए अपना महत्वपूर्ण सराहनीय योगदान दिया गया है। पुलिस अधीक्षक शगुन गौतम द्वारा सेवानिवृत्त होने वाले पुलिसकर्मियों के अच्छे स्वास्थ्य एवं उज्जवल भविष्य की कामना करते हुए गुलदस्ता प्रमाण पत्र देकर ससम्मान विदाई दी गई। इस दौरान अरुण कुमार सिंह, अपर पुलिस अधीक्षक विद्या किशोर, क्षेत्र अधिकारी नगर, अन्य पुलिसकर्मी तथा सेवानिवृत्त होने वाले पुलिसकर्मियों के परिजन मौजूद रहे। तालीम तरबियत सोसाइटी ने जरूरतमंदों को कंबल बांटकर मनाया नए साल का जश्न। वहीं जनपद रामपुर में बरेली गेट पर तालीम तरबियत वेलफेयर सोसाइटी के तत्वाधान में एक कंबल वितरण कैंप का आयोजन किया गया, जिसमें तालीम तरबियत वेलफेयर सोसाइटी के पदाधिकारियों ने हिस्सा लिया। इस मौके पर वेलफेयर सोसाइटी के प्रबंधक फैसल खान लाला ने कहा कि हमारी ये वेलफेयर सोसाइटी जनता की भलाई के लिए सदैव तत्पर है और हर गरीब व कमजोर व्यक्ति के दुख सुख में हाथ बटाने के लिए सदैव अग्रणीय है। आज समाज में फैल रही बुराइयों को दूर करने की ज़रूरत है। हमें अपने बच्चों में अच्छी भावना और शिक्षा को प्रसार करना होगा तथा शिक्षित बच्चों से ही एक शिक्षित समाज का निर्माण हो सकेगा। इसलिए अत्यंत आवश्यक है कि प्रत्येक कमज़ोर व गरीब व्यक्ति को अपने सभी कामों की तरह अपने बच्चों की शिक्षा पर भी महत्व देना चाहिए। यदि वेलफेयर सोसाइटी की मदद की कहीं भी आवश्यकता है तो वेलफेयर एसोसिएशन भी आप लोगों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी है। अपने बच्चों में नैतिकता का भाव लाना होगा ताकि भविष्य में हमारे बच्चे समाज में उच्चतम स्तर को प्राप्त कर सकें।